हेलो एवरीवन, इस सेशन में हम sana sana hath jodi जो यात्रा वृत्तांत है जो मधु कांकरिया जी द्वारा लिखा गया है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो sana sana hath jodi मधु कांकरिया जी सिक्किम की राजधानी गंगटोक और हिमालय की यात्रा का वर्णन करती है। तो उन्हें सुबह सुबह क्या होता है, युमथांग के लिए निकलना निकलना पड़ता है। तो युमथांग अर्थात घाटियों का शहर। तो बताया जाता है कि वो गंगटोक से अर्थात गंगटोक से एक सौ उनचास किलोमीटर की दूरी पर है। जब लेखिका और उनके जतीन और उनकी सहेली महनी जब घूमने के लिए जाते हैं तो जतीन बताता है कि एक स्थान है कवि लोंग स्टोंग, जहां पर गाइड फिल्म की शूटिंग हुई थी। जब लेखिका जब कार में बैठे हुए घूमते हैं तो लेखिका को किसी कुटिया में एक चक्कर दिखाई देता है। तो जितेन नारगी बताता है कि यह एक धर्म चक्कर है जिसको घुमाने पर सारे पाप, जीवन के सारे पाप धुल जाते हैं। फिर लेखिका को क्या दिखाई देता है, सफ़ेद पताकाएं दिखाई देती हैं। तो फिर जितेन नारगी बताता है कि यहाँ बुद्धि किसी बुद्धिस्ट की मृत्यु होने पर उसकी आत्मा की शांति के लिए 108 सफ़ेद कलर की पताकाएं मंत्र सहित लिखी हुई लगाई जाती हैं और इन पताकाओं को कोई उजाड़ता नहीं है, उखाड़ता नहीं है, ये अपने आप ही समाप्त हो जाती हैं। फिर बताता है कि रंगीन कलर की जो पताकाएं वो इसलिए लगाई जाती हैं किसी भी कार्य के शुभारंभ के लिए लगाई जाती हैं, क्योंकि यहाँ बुद्ध की बड़ी मान्यता है। फिर वो कहते हैं एक स्थान आता है जिसका नाम है सेवन सिस्टर फॉल है, बहुत अच्छा स्थान है, उसके बारे में बताता है। लेकिन फिर लेखिका वो चलते समय जब वो हिमालय की यात्रा पे जाती रहती हैं तब उनको कुछ महिलाएं अपने हाथ में कुदाल और हथौड़े लिए हुए एक पत्थर पर बैठकर पत्थर तोड़ती हुई नजर आती हैं। तो उनका मन वहाँ पर छल्ली छल्ली हो जाता है। तो फिर वहाँ पर बोर्ड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन किसी व्यक्ति से पूछते हैं कि ये क्या कर रहे हैं, तो वह कहता है कि तुम हिमालय की यात्रा कर सको, इस रस्तों को, ये इन ये जो रास्ते, जिस रास्ते से तुम जा रहे हो, इनको ये बनाने के लिए आप लोगों की सुविधा के अनुसार ही ये इन रास्ता बना रहे हैं। और इनको रास्ता बनाते समय जब ये खाई में यदि पीछे देखो कितनी खाई है, कितनी गहरी है, इसमें गिर भी जाए तो उनकी मौत भी हो सकती है। फिर बताया कि बहुत सारे लोग यहाँ ऐसे मर भी चुके हैं। फिर जैसे आगे चलते हैं तो कुछ बच्चे होते हैं जो तीन साढ़े तीन साल के होते, सॉरी छः से सात साल के होते हैं, और वो फिर जितेन बताता है कि ये बच्चे रोजाना तीन से साढ़े तीन किलोमीटर की पहाड़ी को चढ़ कर के स्कूल जाते हैं। उसके बाद में ये अपनी माताओं का कार्य, कार्य में हाथ बढ़ाते हैं, ये मवेशियों को चराते हैं और अपनी माताओं के साथ आते हुए जंगलों से कुछ हिरन भी इकट्ठा करके लाते हैं, जिससे शाम को खाना प्राप्त हो जाता है। फिर आगे जैसे ही जाती हैं तो कुछ बोकू पहने कुछ तिब्बती महिलाएं दिखाई देती हैं, सिक्किम महिलाएं दिखाई देती हैं। तो वो एक चाय के बागान में पत, चाय की पत्तियां तोड़ते हुए दिखाई देती हैं। वहाँ भी लेखिका का मन एक थोड़ा हृदय सा टूटा सा हुआ नजर आता, छल्ली छल्ली सा नजर हो जाता है। तो इस प्रकार के दोस्तों इसमें जो बताया गया है सिक्किम की राजधानी गंगटोक और हिमालय की यात्रा का वर्णन इसमें बहुत ही अच्छे ढंग से किया गया है। और साथ में लेखिका ने ऐसा नहीं कि यात्रा का वर्णन किया है, साथ में वहाँ की किस प्रकार से लोग मेहनत करते हैं, यानी जैसे गंगटोक को बादशाहों का शहर कहा गया है, वो इसलिए कहा गया है क्योंकि वहाँ पुरुष ही नहीं महिलाएं बच्चे भी पुरुषों के समान कार्य कर रहे हैं, इसलिए गंगटोक को बादशाहों का शहर भी कहा जाता है। फिर यहाँ पर एक चीज नाम और आता है जिसे कटाओ, जिसे हिंदुस्तान का स्विट्जरलैंड कहा गया है। यह कौन बताता है? यह जितेन ही बताता है। लेकिन जो सहेली मणि होती है लेखिका की, वह इसका क्या करती है, कटाक्ष करती है, क्योंकि वह स्विट्जरलैंड पहले ही घूम आई थी। ठीक है, अब इसमें कुछ शब्दों का प्रयोग किया गया, जैसे कि मैं फेरी फेटुला शब्द को फैली फेरी फेटुला शब्द का प्रयोग करूँ तो इसका अर्थ होता है फिर मिलेंगे। यह लेखिका किसी नेपाली महिला से, यानी कि किसी छोटी बच्ची से सीखी थी। एक प्रार्थना भी होती है, साना साना हाथ जोड़े गर्दे वो प्रार्थना है, उसको भी सीख लेती है। इस प्रकार लेखिका ने गंतोक की राजधानी, सिक्किम की राजधानी गंतोक और हिमालय की यात्रा का वर्णन किया है। साथ में वहाँ के लोगों के बारे में बताया गया है, उनका रहन सहन के बारे में बताया और वहाँ की संस्कृति के बारे में भी बताया गया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छा समझ में आ गया होगा। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।